साथियों नमस्कार, मैं आपका चिर परिचित एक बार फिर आपके सामने नई जानकारी लेकर आया हूँ। जी साथियों, जो जानकारी है वो बहुत ही अहम जानकारी है कि आज हमारे सामने जो समस्या है वो बहुत विकट समस्या है कि ज़्यादातर हमारे चेहरे पर काली काली झुर्रियाँ पड़ जाती हैं तथा चेहरा सिकुड़ने लगता है। जी साथियों, उसके लिए जो मैं जानकारी बता रहा हूँ वो बहुत अहम जानकारी है, परंतु उससे पहले आपने यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन के बटन को दबाएं। जी साथियों, हमें अपने चेहरे से कालेपन तथा झुर्रियों को हटाने व त्वचा को सिकुड़ने से बचाने के लिए जो सबसे पहले प्रोडक्ट इस्तेमाल करना है जी साथियों, वो रोज़ वाटर यानी गुलाब जल। जी साथियों, गुलाब जल हमें इस्तेमाल करना है और यह तकरीबन हमें आधे से एक चम्मच यूज करना है। इसकी मात्रा का हमें बिल्कुल ध्यान रखना है कि जितना हम इसमें दूसरा प्रोडक्ट डालेंगे उतना ही हमें इसमें गुलाब जल भी डालना होगा। जी साथियों, इसके अलावा जो हमारा दूसरा प्रोडक्ट है वो बहुत ही अहम प्रोडक्ट है, वो है साथियों चंदन पाउडर। जी साथियों, केसर वाला चंदन पाउडर, जो चंदन होता है वो चेहरा में खूबसूरती लाता है तथा यह <clears throat> Yamuna जल, चंदन, अष्टकूट, अश्वगंध तथा तुलसी इत्यादि अनेक प्रकार की दिव्य औषधियों से मिलकर बना होता है। जी साथियों, हमें आ, चंदन लेना है और चंदन की भी हमें मात्रा का भरपूर मात्रा में ध्यान रखना है। जी साथियों, अब इसके अलावा फिर हमें इसे अच्छी प्रकार से मिला लेना है और मिलाने के बावजूद आप देखोगे कि जिस प्रकार से आपका जो प्रोडक्ट है वो बनकर तैयार हो गया है। और अब तैयार होने के बाद आपको उससे पहले अपनी त्वचा को अच्छी प्रकार से गर्म गुनगुने पानी से एक टॉवल के माध्यम से पोंछना है और फिर हमें इस लेप को अपनी त्वचा पर या चेहरे पर लगाना है। और लगाने के बाद प्रातःकाल उठकर आप अपने चेहरे को सादा और ताज़ा जल से साफ करोगे, वॉश करोगे। तकरीबन यह आपको तीन से चार दिन करना है और देखते ही देखते आप देखोगे कि आपके चेहरे से कालापन तथा झुर्रियाँ व चेहरा का सिकुड़ना एकदम से समाप्त हो जाता है। धन्यवाद साथियों, यदि आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।